नमस्कार मैं सुमलता आप देख रहे हैं वराणसी एक्सपर्ट न्यूस इस समय वराणसी के तुलसी घाट पर मौझूद हूँ यहाँ पर बता दू आपको कि तुलसी घाट अप लगाता डेट पॉंट बन चुका है यहाँ पर मरनुवी वालों की संख्या लगातार बढ़त बता दे आपको कि वैसे तुम मौझ की नगरी कासी में 84 घाट है 84 घाटों से आए दिन आप खबर सुनते होंगे कि किसी घाट पर कुछ लोग डूब गये हैं किसी घाट पर कुछ लोग डूब गये हैं लेकिन वरार्सी का यह जो तुलसी घाट यहाँ पर डूबने वालों गंगा नदी में चले जाते हैं जो कि आपको बता दे कि जिला प्रशासेंग के दारा बताया गया है कि गंगा बहुत गहरी हो चुकी है यहां का पानी काफी नीजे तक जा चुका है लेकिन इन सब को नजर अंदाज करते हुए परेटक आते हैं और गंगा इसनान करने के द तोड़ते हुए यह सब चीजे कर रहे हैं यह जानने के लिए हम यहां के स्थानी लोगों से बात करेंगे तो आये चलते हैं उनसे बात करते हैं कि लगातार तुलसी घाट पर इस तरीके से मौत के आकड़े क्यों बढ़ रहे हैं वैसे तो बनारस मुक्ष की नगरी मानी ज से हैं देखी आप तुलसी घाट पर मौजूद है तो सुनते होंगे कि यहां पर लगातार मौत के संख्या बढ़ रहे हैं क्या कहेंगे इसके बारे में लोग यह कि गंगा जी को स्नान की जगए पर मनुरंजन का स्थान समझ लिए हैं उससे लोग खिलवाल कर रहे हैं पुलिस वाले प्रशासन लोग मना करते हैं यहां के लोकल लोग भी मना करते हैं लेकिन लोगों का क्या है वो समस्ते नहीं है वो अपना मौज में रहते हैं तो बताया जाता है कि बढ़ ज्यादा गहरा है हमाज जयी हमाज जयी लेकिन लोग मानते नहीं उस चीज को मनुर दिखाने लग जाते हैं कि हम यह वह हम तैर ना जानते हैं उसी चक्कन में होता है यह सब्सक्राइब परशान हो जाती है लोगों से जनता कि कितने प्रशासन का क्या है कि 10-12 प्रशासन पुलिस वाले रहते यहां पर कितने लोगों को मणा करें जिब जन संख्य बढ़ती जा रहे यहां पर बढ़ती जा रही सकेंच़्ों को कितनें पर नाम सुन्धां किसे अधार हो रहा है और यहां पानी ठोड़ा सा जाने के बाद हम लोग कहते हैं कि इस तरीके से हो गया है कि हमस्ने में आया कि गंगा नदी का घर आतल का गहरा होता जा रहा है एसा क्या बात है कि जो जल है लगा हुआ है इसके बाद में उखर जाने पर रेती है और इधर शुरुत बन गया है और इसके बाद में उसी में शुरुत के सहारे गढ़े पानी में निकल जाते हैं प्रिशासन के दौरा क्या ब्यवस्था की गई है यहां से बहुत अच्छी तरह से प्रिशासन चल रही है और धीटी भी लोग प्रती दिन करते हैं इसमें कोई संदे है नहीं अट ले दे करके मनमानी करने की वज़ह से ये सब चीजे ऐसी चीजे सामने आ हैं घटना जो हैं जादे गहरा ठोड़ा सा जल आर और आगे जाने पर रिती पड़ी हुई है लोग जादे असे ओसान करने के लिए दूरी जाते हैं लोग इसीसे दूर जाते हैं आपको लगता है कि इन सब के लाव पुलिस प्रसाथन को और भी कड़ी बेवस्था करने चाहिए। इन 84 घाटों से जितने भी मामले सामने आये हैं कि इतने लोग ढूब गये हैं तो इन सब चीजों को ले करके हमने इस्थानी लोगों से बात की उन्होंने बताया है कि प्रसाथन के द्वारा तो बेवस्था अच्छी की गई है लेकिन वो लोग अपने मनमाने की वज़े से मा अच्छी खबर में बस इतना ही ऐसे प्रमुक खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें वरार से एक्सपर्ट नियूज के साथ धन्यवाद